दुनिया भर में कोरोना वायरस का संक्रमण तेजी से फैलता जा रहा है। इसी बीच यूरोप में जहां एक तरह कोरोना का कहर तेज हो रहा है, वहीं एक और नई बीमारी प्रवेश कर गई है। दरअसल वहां के बच्चों में एक नई बीमारी सामने आई है। इससे कई बच्चे पीड़ित हुए हैं। जानकारी के अनुसार उनके शरीर में चारों ओर लाल रंग के चकत्ते निकल आए हैं। बच्चों के डॉक्टर्स भी इस बीमारी से परेशान हैं। उन्हें इस बीमारी के बारे में कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है। वहीं कुछ डॉक्टर्स का कहना है कि ये kawasaki बीमारी की तरह दिखाई दे रही है। ये वही बीमारी है जो पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को होती है। इसे म्यूकोक्यूटेनियस लिंफ नोड सिंड्रोम भी कहते हैं। इस बीमारी के लक्षण कुछ इस प्रकार रहते हैं कि बच्चे लगातार बुखार में रहते हैं, आंखें लाल हो जाती हैं, गले और जबड़े के आसपास सूजन, दिल की मांसपेशियां ठीक से काम नहीं करती, फटे हुए होंठ, त्वचा पर लाल रंग के चकत्ते या सूखे के निशान, जोड़ों में दर्द, हाथ पैर की उंगलियों में सूजन और डायरिया। यूरोप के नेशनल हेल्थ मिशन ने कहा कि जिन बच्चों में ऐसे लक्षण दिखाई दे उन्हें तत्काल अस्पताल ले जाएं, जांच कराएं और इलाज कराएं। बारह मामले सामने आने के बाद फ्रांस के स्वास्थ्य मंत्री ओलिवर वेरान ने बताया कि उनके देश में भी पंद्रह बच्चे ऐसी ही बीमारी से जूझ रहे हैं। इतना ही नहीं, स्पेन, इटली, स्विट्जरलैंड और अमेरिका में भी ऐसे मामलों की जानकारी मिली है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.